देखिए, सो क्वेश्चन क्या है, एफ आर से आर कंटिन्यूअस है एंड सपोज ये एफ this तीन बार कंपोजिशन करने से वो आइडेंटिटी फंक्शन हो रहा है, तो बोला जा रहा है कि दो बार अगर एफ को कंपोज करें तो आइडेंटिटी के बराबर होगा। समझे? हेलो, सुनाई दे रहा है कि नहीं? आवाज दो भाई, कैसे करें? यह ध्यान दीजिएगा, हेयर एफ क्यू का मतलब पावर मत समझ ले, कंपोजिशन है। एफ स्क्वायर का मतलब F compose, that's what it means. Okay, चलिए कैसे अप्रोच करें, कैसे सोचा जाए। सी, पहला बार गिवन क्या है, एफ is continuous, right, ठीक है, और this equal to this. तो मेरा यहां से क्लेम है कि एफ is injective. कितने लोगों को दिख रहा है कि एफ इंजेक्टिव है? हाँ ना, this function is injective. हाँ जी, दिख रहा है का मतलब प्रूफ दिखना चाहिए कि हाँ मेरे को दिख रहा है फंक्शन वन वन है। How many of you, बताओ भाई, can you see this? थोड़ा जल्दी बताएंगे। यस, कैसे? या जल्दी फट से। हम्म हम्म। देखिए, F is injective, injective के लिए क्या चाहिए? मान लेते हैं कि f of x equal to f of y है, तो क्या करेंगे, एफ स्क्वायर से कंपोज कर देते हैं, करेक्ट? आवाज दो भाई, सुनाई दे रहा है? कुछ बोलोगे नहीं तो कैसे बातचीत होगी? इसका मतलब अब एफ क्यू तो एक्स दे रखा है, ये तो वाई दे रखा है, तो अगर इमेजेस सेम है तो डोमेन के एलिमेंट सेम आ गए, so function is injective. Now ये एक फैक्ट, अगर एफ आर से आर कंटिन्यूअस है and f is injective, then either f is strictly increasing or f is strictly decreasing। ठीक है ना? आवाज दो सब, इसको प्रूफ कर लोगे, है ना? This fact, आवाज दो, हुआ हुआ है, हम्म बोलो, ठीक है। सो एफ आर से आर कंटिन्यूस है, फंक्शन आपका इंजेक्टिव है, तो या तो एफ स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा या एफ स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होगा ऑन are. बहुत बढ़िया, ठीक। हियर यहाँ पर अगर हम लोग जाएं, so in in this case here f तो कंटिन्यूअस इंजेक्टिव है, यहाँ पर एक्स्ट्रा चीज ये भी दिया हुआ है कि this equal to this है, तो यहाँ से ये देखो एंड एफ is continuous, तो यहाँ से देखना है कि एफ is strictly increasing हो जाएगा। ओके, एफ स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग तो है, बट चूंकि ये हाइपोथेसिस आपने दिया हुआ है तो फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा। क्यों? अगर स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग ले लें तो कुछ कंट्राडिक्शन प्रूफ कर देते हैं क्या, है ना? क्या लगता है, सुन पा रहे हो सब? कैसे कैसे बताओ, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होने से क्या कंट्राडिक्शन आएगा, बोलो। मान लो suppose f is strictly decreasing, तो इसका मतलब अगर x less than y है तो इसका मतलब f of x greater than f of y हो जाएगा। फिर से f operate करें, हम्म आराम से आराम से आराम से आराम से, ये x less than y ये है ना यहाँ तक, फिर से f operate करो, कितना जाएगा, तो फिर से f operate करेंगे, दिस ये आएगा ना, डिक्रीजिंग है ना, आवाज़ दो, बट ये वैल्यू किसके बराबर है, x, ये वैल्यू किसके बराबर है, y। ये तो कंट्रडिक्शन आया ना, हम क्या मान के चले थे x less than y, और आया क्या at the end x greater than y, contradiction, right? कुछ बोल नहीं रहे सब।
So f strictly decreasing नहीं होगा, तो इसका मतलब f strictly increasing होगा। So f is strictly increasing on R. So f हमारा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो गया, डन। तो इसका मतलब नो। अब उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्लेम है कि f of x x होगा, नेक्स्ट क्लेम जो हमारा f of x होगा, क्यों? Suppose there is x naught such that f of x naught not equal to x naught. Without uncertainty, assume x naught less than f of x naught. तो अगर हम लोग ऑपरेट करें, this function strictly increasing है ना, आवाज दो, तो ये क्वांटिटी तो इससे छोटा, करेक्ट। फिर और ये ये किससे बड़ा हो जाएगा, ये एक्स not से बड़ा हो जाएगा ना, गिवन इन्फॉर्मेशन है ना, तो दोनों साइड एफ एफ ऑपरेट करेंगे, एफ ऑफ एक्स not इससे बड़ा है, ये इससे बड़ा, तो एक्स not less than. अब अच्छा एक सेकेंड, जस्ट ए मोमेंट। अब यहाँ पे हम लोग फिर से इस पे लगाते हैं फिर से, तो ये आ जाएगा ये अपना f square, not f square this, तीन बार कंपोजिशन this, और ये किसके बराबर है, आवाज दो, ये किसके बराबर है, एक्स not, और ये क्या है, ये ये किससे बड़ा है, एफ ऑफ एक्स not, और एफ ऑफ एक्स not किससे बड़ा है, एक्स not. ये सही है क्या, is it true, बोलो। हेंस क्या प्रूफ हुआ बताइए। इसका मतलब f of f x, so and that's a proof.
ठीक है, समझो सब कैसे अप्रोच करना है, हाँ ना। बहुत तरीके से आई सही में दूसरे जगह क्वेश्चन पूछा हुआ है और इतना बेसिक प्रॉब्लम है। तो इसमें दो तीन चीजें यूज हुई। क्या क्या चीज यूज हुआ कि अगर कोई इंजेक्टिव कंटिन्यूअस फंक्शन है, if you have a injective continuous function then it is strictly monotone, either strictly increasing or strictly decreasing. With the help of that and with this information we have proved that here function must be strictly increasing, strictly decreasing नहीं हो सकता, उससे हमने कंट्रडिक्शन लाए और फिर वहां से हमने फाइनली क्लेम किया कि f x equal to x। तो f x equal to x कर देने से सारा बात हम लोग का बन गया एंड that's the solution. ठीक है, क्लियर हुआ सबको? आवाज दो, समझे कि नहीं? That's idea. ठीक।